Hello guys, welcome to my YouTube channel Metalion gk पर मैं सूरज कुमार मोदी। आज हम लोग देखेंगे क्रिस्टल सिस्टम्स का कुछ ट्रिकी बेस्ट, जिसको कि आपको याद करने में बहुत ही हेल्पफुल होगा, क्योंकि एग्जाम के टाइम में क्या होता है ना, बहुत कुछ याद नहीं रहता है और ये सबको ज़्यादा करके क्रिस्टल सिस्टम का जो उसका डिस्टेंस क्या होता है, उसका एंगल क्या होता है, ये याद नहीं रहता है। तो इसको आज हम पूरा ट्रिकी बेस्ड में समझाएंगे, जिससे कि आपको एक बार दिमाग में फिट हो गया तो इसको निकलेगा नहीं। ऐसे ही न्यूली अपडेट सब पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा एंड वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर अच्छा लगता है तो लाइक करिए या सब्सक्राइब करिए या ना करिए, आपका मर्जी है, लेकिन आप ये देखिए एक बार, आपको समझ में आ जाएगा कैसा वीडियो बनाया जा रहा है, कंटेंट कैसा है और आपको क्या अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ये भी कमेंट करके थोड़ा बताइए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये देखिए क्रिस्टल सिस्टम से है। क्रिस्टल सिस्टम कितना है, सात गो है हम लोगों का। और तो इसको कैसे इसको डिस्क्राइब करते हैं, देखिए जो होता है आपका orthorhombic, monoclinic, cubic, hexagonal, rhombohedral, tetragonal and triclinic जो होता है। तो क्या करना है दोस्तों, आप लोगों को क्या करना है, इसका ट्रिक हम बता दे रहे हैं। क्या करना है, आपको लिखना है ओम चार्ट, ये लिख लेना है, ठीक है। इसको क्या करना है, फिर इसका एक घर बना लेना है, घर बना लेना है जितना तो ओम chart C H R T लिखना है, C H A R T मत नहीं लिखना है, जिससे कि आपको गड़बड़ा हो जाएगा। तो ये लिख लेना है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे हम मेंशन कर चुके हैं। तो यहाँ पे देखिए ऊपर वाला ये वाला पोर्शन देखिए, यहाँ पे जीरो लिखना है, फिर यहाँ जीरो लिखना है, फिर यहाँ थ्री लिखना है या टू लिखना है, फिर थ्री लिखना है या टू लिखना है, ठीक है। जैसे ही आप इसको ऐसे लिख लिए तो इसी हिसाब से और एक ठो क्वार्टर नंबर एक ठो मान लीजिए, और एक ठो ये वाला एड्रेस जो दिया गया है इसको आप याद रख सकते हैं C T O ninety, C T O ninety, इसको याद से बिल्डिंग नंबर मान लीजिए कोई भी बिल्डिंग है उसका नंबर है सी टी ओ, उसका क्वार्टर नंबर जैसे कि होता है सी टी ओ नाइन्टी। आपको थर्ड फ्लोर, थर्ड फ्लोर ये भी याद रखना है। तो आपको बस इतना ही याद रखना है। फिर कैसे होता है, इसका खेल क्या है, इसको हम आपको पूरा समझा देंगे, ठीक है। जैसे मान लीजिए ओ से हो गया क्या, ऑर्थोरोम्बिक एक नंबर, जैसे कि ये वाला पोर्शन देखते रहिए, ये वाला पर्सन, ये वाला पोर्शन देखते रहिए आप, ठीक। तो जैसे ही यहाँ पे देखिए ओ से हो गया ऑर्थोरोम्बिक, एम से हो गया मोनोक्लिनिक, सी से हो गया क्यूबिक, एच से हो गया हेक्सागोनल, are से हो गया रोम्बोहेड्रल एंड टी से हो गया टेट्रागोनल। यहाँ तक देखिए आप, इसको थोड़ा छोड़िए, इसको हम बाद में आपको बता देंगे ट्राइक्लिनिक का, इसका क्या करना है क्या नहीं, ये हम आपको बाद में बता देंगे, ठीक है। तो जैसे ही देखिए यहाँ छः तक, मतलब तीन चार तो छः, छः गो है ना जी, छः गो, ये छः गो को देखिए यहाँ पे मेंशन है orthorhombic, monoclinic, cubic, hexagonal, orthorhombic, rhombohedral and tetragonal, ठीक है। तो देखिए ओ से देखिए यहाँ पे जीरो, ये नंबर जो है zero zero three two three two, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जीरो से जीरो है, जीरो है यानी कि मतलब इसका कोई भी एंगल not equal है, मतलब A is not equal to B, is not equal to C, ठीक। देखिए यहाँ पे जीरो है मतलब वही होगा, A is not equal to B is not equal to C. वैसे ही मोनोक्लिनिक देखिए, अब मोनोक्लिनिक भी वही है, जीरो है तो A is not equal to B is not equal to C, ठीक है। ऐसे ही देखिए यहाँ पे जो है क्या क्यूबिक, क्यूबिक क्या दिया है थ्री, थ्री दिया है माना मतलब थ्री दिया है मतलब इसका है क्या A is equal to B is equal to C, ठीक है। और ऐसे ही हेक्सागोनल देखिए दो है, दो को मतलब है मतलब कि A is equal to B, hexagonal का देखिए ये वाला पोर्शन नंबर चार, ये वाला पोर्शन देखिए, ये वाला हेक्सागोनल का A is not equal to B, A is equal to B is not equal to C, इसको आपको याद रखना है। देखिए यहाँ दो दिया है ना, दो, दो मतलब कि A is equal to B हो गया, दो को हो गया, is not तीन तो तीन रहने से तीनों इक्वल होता है और एक इक्वल नहीं है मतलब is not equal to C हो गया। वैसे ही रम्बोहेड्रल का देखिए, रम्बोहेड्रल का भी तीन इक्वल है, R, R is equal to तीन दिया गया है ना यहाँ पे, ये वाला पोर्शन देखिए, ये वाला आर इज इक्वल टू तीन, ठीक। तो इसको देखिए A is equal to B is not equal to C. वैसे ही टेट्रागोनल का आ, क्या दिया है, टेट्रागोनल का दो दिया है, A is not equal to B not equal, A is equal to B not equal to C. तो ये टेट्रागोनल का कंप्लीट हो गया। तो जैसे ही कंप्लीट हो जाता है तो इसको क्या करना है, फिर इसका एंगल की तरफ चलते हैं, एंगल क्या होगा। तो आ, इसका देखिए ट्राई क्लिनिक का, ट्राई क्लिनिक का आपको नहीं बोले थे, बाद में बताएंगे। तो ट्राई क्लिनिक का देखिए क्या होता है ना, ट्राई का मतलब क्या होता है, ट्राई का मतलब यानी कि आप याद रख सकते हैं तीन होता है, ट्राई मतलब तीन, टाई तीन जैसे हुआ तो आपको तीन से याद रखना है। तो इसका क्या होता है ना, A is not equal to B is not equal to C, ये वाला देख लीजिए, ट्राई मतलब तीन, तीन यानी कि A is not equal to B not equal to C, ठीक है। तो इसका एंगल भी देख लेते हैं, ट्राई जो ट्राई क्लिनिक का, ट्राई क्लिनिक का एंगल देख सकते हैं, alpha is not equal to beta is not equal to gamma is not equal to ninety degree. Tri का आप तीन से याद रख सकते हैं और is not equal to all is not equal to ninety degree होता है एंगल, एंड इसका जो डिस्टेंस भी होता है A is not equal to B not equal to C होता है, ठीक है। तो इसका फिर हाँ ये तो हो गया ट्राई क्लिनिक का खत्म हो गया। बाकी जो एंगल है उसको कैसे याद रख सकते हैं, एंगल का कैसे क्या होता है खेल, ये बता देते हैं। यहाँ देखिए सी टी ओ नाइन्टी लिखा हुआ है, जो बोले थे ना सी टी ओ नाइन्टी, बस इतना ही याद रखना है, C T O ninety. C से हो गया क्यूबिक, टी से हो गया टेट्रागोनल, ओ से हो गया ऑर्थोरोम्बिक, ठीक, सी टी ओ नाइन्टी। तो ये देखिए सी क्यूबिक, क्यूबिक कहाँ गया, सी टी ओ नाइन्टी था ना, क्यूबिक देखिए क्यूबिक का क्या है, सी, सी फॉर क्यूबिक हो गया, alpha is equal to beta is equal to gamma is equal to ninety degree, C T O equal to ninety degree है ना यहाँ पे, वही चीज़ यहाँ पे अप्लाई हो गया। क्यूबिक का देखिए alpha is equal to beta is not is equal to gamma is equal to ninety degree, ठीक। तो फिर टी से हो गया टेट्रागोनल, टेट्रागोनल का देख सकते हैं alpha is equal to beta is equal to gamma is equal to ninety degree, ये वाला देखिए टेट्रागोनल भी ठीक है। ओ फॉर ऑर्थोरोम्बिक, ऑर्थोरोम्बिक का भी देखिए वही है, alpha is equal to beta is equal to gamma is equal to ninety degree. इसको भी आपको याद हो जाएगा, इजीली है। बाकी जो बच गया सी टी ओ को छोड़ के जो बच गया, सी टी ओ एंड ये ट्राइक्लिनिक को, इसको छोड़ के बाकी जो बच गया है, क्या क्या बच गया है, क्यूबिक खत्म हो गया, ऑर्थोनोमिक खत्म हो गया, टेट्रागोनल जो बाकी है देखिए रम्बोइड्रल है, हेक्सागोनल है एंड आपका मोनोक्लिनिक है, ठीक। तो मोनोक्लिनिक का देखिए ये तीन ठो आपको याद करना पड़ेगा, थोड़ा याद कर लीजिएगा, इसका ट्रिक हम निकाल नहीं पाए। तो मोनोक्लिनिक का देखिए क्या है, alpha is equal to beta is equal to ninety degree, gamma is not equal to one twenty degree, ठीक। इसको मोनोक्लिनिक का थोड़ा याद रखिएगा। एंड uh, उसके बाद क्या बच गया, हेक्सागोनल का देख सकते हैं, alpha is equal to beta is equal to ninety degree और gamma is equal to one twenty degree. ये आप इसके साथ रिलेट कर सकते हैं मोनोक्लिनिक एंड हेक्सागोनल को, मोनोक्लिनिक एंड हेक्सागोनल को रिलेट कर सकते हैं। ये दोनों देखिए alpha is equal to beta is ninety degree है और not equal to one twenty degree है मोनोक्लिनिक का, एंड हेक्सागोनल का है alpha is equal to beta is equal to ninety degree है एंड गामा का equal to nine one twenty degree है। एंड जो बच गया क्या है, <clears throat> रम्बोहेड्रल बच गया है। रम्बोहेड्रल देखिए alpha alpha equal to beta equal to gamma is not equal to ninety degree rhombohedral. तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और अगर फिर भी अगर कोई डाउट रहता है, अगर कुछ आपको मिस्टेक होता है मेरे से कि देखने में आपको ज़्यादा कोई दिक्कत होता है तो बोलिए, इसका हम और एक भी वीडियो बना सकते हैं, बना देते हैं, आप लोगों को जो ही हेल्पफुल होगा। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको बहुत ही पसंद आएगा। अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा प्लीज़, एंड आगे भी अपना दोस्त फ्रेंड सर्कल में शेयर करिए। ये तो मैकेनिकल के लिए भी काम आएगा एंड जो भी आपका केमिस्ट्री स्टूडेंट्स है या फिर मेट्रोलॉजी स्टूडेंट्स है, ऑल इसके लिए क्रिस्टल सिस्टम सबका हेल्प करता है। तो आपको देख लेना है इजीली, बहुत ही ईजी हो जाएगा आपको समझने में। तो आशा करते हैं दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसे ही न्यू न्यू नोटिफिकेशन आने के लिए। एंड जो बोले थे कि आपको मैं अरविंद कुमार बुक का जो आपका सॉल्यूशन प्रोवाइड करेंगे वो भी आपको प्रोवाइड करेंगे। आ, आज तो आज ही कर देंगे, शाम को सोच रहे हैं, तीस क्वेश्चन का एक वीडियो डालेंगे। और जैसे कि हम सोचे थे कि उसमें रेस्पॉन्स अच्छा आएगा, कमेंट करेंगे फ्रेंड्स लोगों या दोस्त लोगों जो भी है बच्चे लोगों, तो उन लोगों का कुछ उतना ज़्यादा रेस्पॉन्स नहीं आया। तो बोले थे कि रेस्पॉन्स जितना अच्छा आएगा उसी हिसाब से हम वीडियो बनाएंगे, तो देखिएगा। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।